अनवर का है अब है मैं पूछ रहा हूँ अनवर का है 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 अनवर का उनवर का नवर पाल अनवर का है जोड़ दिए जोड़ा विए झाल में पॉर्चा जोड़ा जोड़ा कि अधिति अधिति पंदर ने ने ज़से पॉर्च निया भाफ करेंड़ रहा है परिदा, परिदा, देख, मैं अनुबर को लिया है। मार्टाब। और ठोलो इस चोटू उस्ताद को मत छोड़ो इसे। तुम मेरे भाई को मारोगे। अरे वाह, क्या भाई का हमदर्द है। खाता हमारा है। आश हमारे पैसो से करता है। और हम दर्दी भाई से चिताता है। तुम्हारे पैसो से नहीं अपने ससूर के पैसो से एश करता हूँ। और तुम, तुम मेरे ससूर की गाड़ियों में स्मगलिंग करते हो। जूट। अपने ससूर की गाड़ियों में स्मगलिंग तुम खुद करते हो। मैं? तुम्हार प्रवाद के लिए मचूर लेकिन आज उस इजद को तुम्हें दास्तार कर दो वर्मा सेट का सिर्ट सारी दुनिया के सामने जुका राजा मैंने तुम्हें दामाद की तरह नहीं अवलाद की तरह जाएं लेकिन मा करकल था यह बाद भूल गया था जो आज वी और एक दिन साज अदॉलत पाने के लिए तुम्हें भी ठोकर मार सकते हैं मेरी बेटी को ठोकाया कर किसी और कियो सकते हैं निवल जाना से जी मैं गैट आउट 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 यह बंचे साब वर्मा सेट को सब कुछ पता चल गया है तुम फर यहां चल याओ अच्छा ओके कौन राजा सेट इस शहर के रईस तौलत मन अमीर यहां गरीबों की बस्ती में क्या लेने आए हैं समाल कर सेट समाल कर सेट यह किसी नाचने वाली का हाथ नहीं है एक गरीब टैक्सी ड्राइवर का पाउं है भीया माफ कर दो भीया मुझे मुझे माफ कर दो अपने इस गुनेगार भाई को माफी दे दो माफी दे दो अरे हम तो गरीब है एक गरीब किसी को क्या दे सकता है हम जैसे लोग तो गरीब हैं गरीब मर जाते हैं और गरीबी से मरने वाले लोग किसी को माफिद्ध नहीं करते हैं बलकि आप जैसे अमीरों से माफिद्ध माणा करते हैं बस करो बहीं बस इतनी जल्दी बश सक्तियों मनमानि कि फिर पाउं पक्ड़े थोड़े से आंसू बाया और कह दिया बस किसी के घर में आग लगा दी आंसूं से छड़काओ किया और समझ लिया कि बुझ गई आग क्यों जब तक आप मुझे माफ नहीं करेंगे मैं आपके पहर नहीं चुड़ूगा अरे तेरी वजे से मेरे पिता समान रहीं जाजा मर गया मेरी बैन फरीदा यतीम हो गई वन्वर मर गया तू खूनी है राजा मेरी सचाए मेरी खुद्दारी का कातेल है तू चला जा यहां से दिखाजा गिर चुका है मेरी नजरों से तू और में गिरी हुए चीजें उठानी करता समझा मारो भईया मार मार कर मेरे दुखड़े कर दो ऐसान पर अमोश हूं भाया बैमान हूं मैं यह नंगड़ा राजा जिससे आपने पेरों पर चलना सिका उसे चाहए और पैर मिलते सबसे पहले उसने क्या किया किया अपने भाई के प्यार को ढोई काट दो इस पेर को मैं क्यों काट जिए अरे पहले तो तूसर्फ पैर का अब तेरी आत्मा भी लंगडी हो चुकी है इस पैर को काटने से कुछ नहीं होगा राजा कुछ नहीं होगा काट नहीं है तो मन के अंदर जो शैतान बैठा हुआ है उसके कदम काट दिल की गहराईयों में जो लालच बस गई है उसके पैरों को काट कर निकाल कर बाहर फेग बोल कोट सकेगा चोटू भाईया तुम्हारा फोन आया है आओ चोटू तारो फोन आओ एलो चोटू कौन बोल रहा है मैं वर्मा बात कर रहा हूं तुम्हारे भाई का ससूर आओ बोलो सेट क्या बात है में बेटी आपने बेटी आपने बेटी की जिंदे के किए के बारे में कुछ बात करना चाहता हूं मैं बहुत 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 परशाना भगवान के लिए ठोड़ी देर के लिए आजाओ मुझ पर उप्र आक्शान होगा तुम्हारा ब्लीज आज़ाई अजी बाते आता हूं सेर्ड जी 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 कि वो पर आज करो जशन मनाओ आज मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा कांटा सबसे बड़ा खत्रा हट गया है लोग एक तीर से दो शिकार करते हैं हमने एक तीर से तीन शिकार किये है आप मेरी बात मानिये इंस्पेक्टर साब यहां मैंने नहीं किया मैंने नहीं किया हुआ अब आप श्राइब किस मेरे बाई को कि समा ढाला या इस जब क्या हो गया वसक्टियदक्राइब अधाल कियूदे चूट गए जिसने ने भाई के साथ यह किया भाया भाया हुआ है हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर जोट लुस्ताइब जोट लुस्ताइब सबसे पहले मैं आपको अपनी तरफ से और शहर के सारे वकीलों की तरफ से मुबरक बात देता हूं यह आज आपके जज़ बनने का मेरा मतलब है आपके इस ओदे का आज पहला दिन है थैंक यू करवाई शुरू की जाए यारणर मुझरिम का एक छोटा भाई है राजा इसने इसे पढ़ाया लिखाया और पढ़ लिख लेने के बाद राजा ने मिस्चर वर्मा की लोड़की मंजू से शादी कर ली और उनका घर जमाई हो गया वक्त गुजरता गया और एक दिन अचानक बीस जनवरी की रात को राजा और मिस्चर वर्मा में जड़प हुई और मिस्चर वर्मा ने राजा को दिन में दस मर्तबा आप लोग गीता को हाद लगाते हो दुनिया को कस्मे खिलवाते हो कि सच कहेंगे सच कि सभा कुछ नहीं कहेंगे और जूट बोलते हो मुल्जिम को बोलने का पूरा मौका दिया जाएगा उससे पहले बोलकर वादलत की कारवाई में दखल अंदाजी ना करें अब मैं चंद गवा पेश करना चाहता हूं इजाजत है मेरे पहले गवा है मिस्चर रामनाथ कि अधिए बढ़े बहुत है मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा पचके सिवा कुछ नहीं कहूंगा अप सेट वर्मा को कब से जानते थे वीच साल से वर्मा ट्रांसपोर्ट कंपनी का मैं मैनेजर हूं क्या ये सच है के कुछ दिनों से राजा और वर्मा साहाब के दर्मियान कुछ किचाव पैदा औरा था यैस जी हां राजा की लापरवाईयां टील वर्मा साहब के बिजनस पर असर अंदाज हो रहें नुधर दिन वर्मा साहब के कंपनी का नाम खराब हो रहा's प्र बीज जाने वारी के रात, दोनों में काफी गर्मा गर्मी होई, और सेज़ ने राजा को अपने घर से निकल जाने के लिए कहा। पॉइंट नोट किया जाए, घर जमाई को जब घर से निकला जाता है, तो घर तो चिनता ही है, साथ दौलत भी चिन जाती है। पिर। राजा घर से चला गया। मैं सेज़जी को बहुत समझाया। मैं चाहता था कि राजा सेज़जी से माफी मांग ले। उस शाम राजा को मैंने हर जगह तलाश किया। आखिर पता चला कि राजा बस्ति में अपने बड़े भाई की यहां चला गया हैonne मैं राशिट की दुकान है वह मैंने फोन करकि राजा को बुलवाया मगर राजा के बसका यह बड़ा भाई फोन पर आया इसने मुझसे कहा कि मैं आता हूं अब सारा मामला वर्मा साहब से मैं खुद ने पटलूँगा मुल्जम को आख्री वार्निंग दी जाती है वो बीच में ना बोले और फिर मुझरिम ने जैसा कहा था वैसा कर दिया मिस्टर रमनाथ, यू कन गो थांक यू सार यूर अनर, अब मैं इस कटेरे में मुझरिम के छोटे भाई, मिस्टर राजा को बलाना चाहूँगा मिस्टर राजा, पीस जनवरी की रात, आप अपने भाई कहां गए थे, किसलिए मैं पूछता हूँ किसलिए गए थे आप बहुत दिनों से अपने भाई से मिला नहीं था मैं मिस्टर राजा, आप जरा जोर से बोलने की तकलिफ करेंगे जी, बहुत दिनों से अपने भाई से मिला नहीं था मैं मगर बीस जनवरी ही की रात को आपको अपने भाई से मिलने की जरूरत क्यों पेश आई जी वो इसलिए यॉर अनर के इन्हें अपना फ्यूचर डार्क नजर आने लगा अपने गरीब भाई का घर चोड़के यह उस अमीर आदमी के घर गया और उस अमीर आदमी ने इन्हें कि इन की आँखों के सामने अंधेरा चाल गया देंकी दुनिया विरान हो गई और इनोंने भाई को मिस्टर बबर्मा के खिलाब भाई एनका यह जो बंभी एक टेरियर हो में मशूर है लोगा ने जुमलों से हमला किया और जवाब में इस 58 rapt kiya और मिस्टर ब़र्मा कोन कर जोट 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 पर बोट जाए जोट जोट जाए हुआ है हुब ही पता चल जाएगा लेनर मैं मुझुम से कुछ सब्वालात में चाथा हुआ है इजाज़त, तुम्हारा नाम है उट उस्ताद मैं तुम्हारा असली नाम पोचिगा है अरे यह इपन का असली नाम है.. झूट बोलता हैं.. ढिए जारी संदगी की छूट बोलता है… C.I.D. ब्रांच में इसकी बस्ती से.. 即 में इसका भाई बरता था था विस कॉलिज से.. जहसक्र भाग कराये था.. उस मढायों से.. यह पता चलाया है कि इसका असली नाम छोट उस्ताद नहीं कोविंद है कोविंद श्री वस्तव है यह रोनर इसके बाप का नाम रमेश श्री वस्तव है और इसके भाई का नाम राजा नहीं राजेश श्री वस्तव है वोगिंट अजय कर दो लुट अजय करना युट अजय को अजय कुछ अजय कर दो अजय कर दो कर दो कर दो कर दो औिए यह चुप पससा नहां जब कर दो कैंक कि कि पिए साल में अपनय बड़े भाहि कि हाद कभी नहीं आई कभी भी मुड़कर यह नहीं देखा कि तुम्हारा बड़ा भाय तुम लोगों के बगार किस तरह मर मर के जी रहा है यह को उस जुम के सजा दे रहा हूं जो उसने किया ही नहीं जिसका खतावार भूने मैं जिन्दगी से ठक रहा हूं मेरा भाई बस एक ही तवना पर जिये जा रहा था कि मैं अपने भाईयों को जिनकी यार में मैं पीज बरस से घोट रहा हूं एक बहुत सीने से लगार हूं उसके बदल में मुझे फिर बहुत भी मिल जा तो कोई परवा नहीं और आज तकदीर को रहम आया भी और मुलाकात करवाई भी तो कहां करवाई चोटे के धामें पर कल के खून की छीटे लगा कर उसे मुझरिम के कठेरे में ख़़ा कर दिया और बड़े को उसी की जिनगी के परवाने पर बहुत की मौहर लगाने के लिए इंसाफ की कुछ सी को बिठा गिया नहीं वेटे रोबात है रोबात है रोबात है रोबात है आज तो तेरे बड़े वह का इंतहान है सही इंतहान मेरा भी है और उसका भी है अगर वो सच्चा है उसका कानून सच्चा है उसका इंसाफ सच्चा है तो तेरा ये भाई तुझे भांसी के तक्ते से बचा कर ले आएगा दूसरा जच कहां से आ गया यॉर्णर तमाम गवाहों के बयानात कलंबन हो गए है इसलिए अदलत से मैं ये दर्खास करूँगा कि वो अपना फैसला सुना दे इतनी जल्दी भी क्या है वकील साहग अब हमारी बारी तो बाती है देरी के लिए माफी चाहता हूँ यॉर्णर मैं छोटू उस्ताद याने गोईन की तरफ से वकालत कर रहा हूँ ये रहा मेरा वकालत नामर यॉर्णर प्रसीड मिसर शिवास्ता यॉर्णर मेरा सबसे पहला गवाह है मैनेजर रामनाद मिस्टर रामनाथन ये सर 20 जैनुरी की राद जब बर्मा साहब ने राजा को घर से निकाल दिया था तो आपका बयान है कि आपने उसे बहुत सारी जगों पर तलाश किया था जी हाँ कहां कहां तलाश किया था होटलों में बार्स में प्लब्स बहुत जगे और इन सारी जगों पर आपको राजा नहीं मिला नहीं मिला फिर आपको राजा मिला का राजा के बड़े भाई के बस्ती में एक राशन की दुकान है मैंने वहाँ फोन किया था याने फोन करने से पहले आपको पता चल चुका था कि राजा अपने भाइच से मिलने दस्ती गया है जी हां आप उसी बस्ती में रहते हैं जी नहीं मैं तो नेपेंसी रोड पर रहता हूं फिर उस दुकान का टेलीफोन नमर आपके पास कहां से आया जी जी मुझे वर्मा साहब ने दिया था फून के पहले या फून के बाद वह फून नमर तो तहीं मैंने पहले दिया था वर्मा सामने मुझे मैंने जी साहब आपकी याददाश बहुत कमजोर हो गई है आप खुद उस बस्ती में गये थे दुकान वाले से टेलीफोन नमर लिया था और फिर किसी पब्लिक टेलीफोन से आपने गोविन से बात की थ वो बैठा है सामने जिससे आपने टेलीफोन नमर लिया था वहां तरचानल से बुलाओं से यहां बुलाओं नहीं नहीं हाँ हाँ मैंने नमबर लिया था उनसे याद आया अब ही यादा है क्यों क्या था आपने टेलीफोन इसलिए के राजा को मुझे वर्मा साब से बिलाना था जब आप बस्ती में गए थे तो खुद राजा से क्यों नहीं मिले टेलीफोन करने की क्या जरू होती है बोलिए यार और इसके पीछे गहरी चाल थे मिस्टर रामनाथन के बस्ती में फोन करने से पहले ही वर्मा साब का कतल हो चुका था गातिले फोन करके राजा को वहां बुलाना चाहा और उस कतल के इल्जाम में फसाना चाहा मगर इत्वाक से राजा की जगा उसका भाई गोमिंद वहां पहुंच गया और कतल के इल्जाम में फस गया इस अलावनाथन प्रिकन दो अच्छा थांक्यू वेरी मुच्छ थांक्यू साथ हजालत तो आज के लिए बरखास की जाती है हुआ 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 अब यह बताईए 20 जैनुरी की रात को आपको कैसे पता चला कि आपके भाई साथ का खून हो चुका है बहुरा जी मजा कर रहे हैं वकील साथ जब सारी दुनिया का पता चल गया तो मुझे कैसे पता नहीं चलता आगर मेरा अपना भाई अपना खून था मिस्टर बंसी पुलीस की रिपोर्ट के मताविक खून होने के बाद चार घंटे तक पुलीस ने एक ख़बर किसी को नहीं की सिवाए मन्जू के और आप आदे ही घंटे में वहां पहुंच गए यह खबर आपको इतनी जल्दी कैसे मिल गई मुझे फोन आया था किसका घर के नौकर का मिस्टर बंसी टेलिफोन एक्सचेंज की रिपोर्ट के मुदाबए खून होने के बाद वर्मा साथ के घर उन चार घंटों के दौरा ना किसी का फोन आया ना वहां से फोन किया गया फिर आप वहां कैसे गए और क्यों गए जैसा कि में पहले भी आपसे या रॉनर इसका जवाब मेरे पास है यह वो तस्वीरे हैं जो उस राग वर्मा साथ की लाश के लिए गई थी लिस का तमाम सामान मौजूद है सिर्फ एक चीज खायब रहे वह चमकती हुई चीज उस तस्वीर में जो घड़ी है वो घड़ी यह है यह यह उस घड़ी वाली तस्वीर में महिना दिन और वक्त साफ नजर आते हैं जॉल्समोडम की रिपोर्ट की माबए खौन iम जड़ीमें की लास सारे गयारा वज़े हुआ था और उस घड़ीमें झाले माठी सारे 1 जाना है कि और किया जाए कि ठीक साड़े ग्यारा बजे हुआ था और घड़ी में भी ठीक साड़े ग्यारा बजे थे क्या मेरे फादल दोस्त अदालत को यह बताना चाहते हैं कि पुलिस कतल के वक्त वहां मौझूद थी और बजाए कातिलों को पकड़ने के तस्वीरें केच रही थी मैं कुछ और कहना चाहता हूँ यह रॉनर पुलिस वहां ठीक बारा दस को पहुंचे थी यानि यह तस्वीरें करीमन सबाबारा बजे ली गई होंगी लेकिन उस घड़ी में उस वक्त भी साड़े ग्यारा ही बजे थे इससे साफ़जार होता है यह रॉनर कि वह घड़ी ज जब आपने फॉन्टन के इस्टन वाच कंपनी में जाकर इसको ठीक करवाया था यह रही उसकी रिपैरिंग की रसी यह डुप्लिकेट है औरिजिनल तो आपके पास होगी यह रॉनर मिस्टर बंसी ने पूरा प्लान करके अपने बड़े भाई का खून किया गोविंग को खून में फसाया और इसमें नान से अपने घर चले गए लेकिन कानून के पहले सफे पे लिखा है मुझरम कहीं न कहीं कोई न कोई निशान जरूर छोड़ जाता है जब यह घर पाँचे तो इन्हें पता चला कि छीना जप्टी में इनके घरी कुम हो गई है यह घरी लेने जिसने मेरे भाई के साथ यह किया भाया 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 अब हम तुम्हारे मगार क्या करेंगे भाया भाया एक बार एक दब वह कमी ना मेरे सामने आजाए मैं उसे जिन्दा नहीं छोडूगा मगर तब तक सुबूत तस्वीर की शकल में पुलीस की रेकॉर्ड पे आ चुका था मैनेजर रामनासन की जूटी कवाही राशन की दुकान पे फोन करके राजो को वर्मा साथ के घर पे बुलाने की कोशिश खबर नव मिलने पर भी सिफ आदे ही घंटे में मौकाएं वारदाज पर इनका पहुंच जाना कतल के वक्त इनकी घड़ी का महा होना और उसी घड़ी का महा से गयब हो जाना इन सारी बातों से जाहिर होता है यारॉनर के मिस्टर वर्मा का खोन मिस्टर बंसी नहीं किया है हाँ, हाँ, मैं ही कातल हूँ, मैंने ही वर्वा साथ पाखुन किया था और आज मैं तुझे भिसंदर ही छोड़ूँगा, हरी खबरदार, खबरदार को यागे बढ़ा तो, हच जाओ, हच जाओ मपचिल जी किसी की जान देख? कि जान देखक ही जाओ, हाँ कि जाओं यहाँ, हाँ, खिस्पयोग दूवाँ कि जान देखकAnd Kalau खबर हाँ, बखले necessarily कि जाने कि इन दूव quantum से व Environmental कर दो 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 झाल झाल तकार प्राइख। दखना भी कसि प्रॉच्ट तेरी जाका स्मगला मारो... जाकार मेरा भाईपा तकार। जिला नहाएख। मेरे राजा के जिन्दीगी बेरबात करने वाले मौर बॉर मौर जो से ले चलो इंको पुलिस्टेशन चलो अपनला काम हो गया इंस्पेक्टर अभी चल बेटा घर चल तू चला गया घर से सारी खुशियां चले गई मुझे बाप अभी यह क्या कर रही है या भाया वाज़ा परिया चलो भी चलो भी अभी